Hello my beautiful soul family, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब बेहतर कर रहे होंगे, खुश होंगे, खुशहाल होंगे, ढेर सारी ब्लेसिंग्स आप सभी को मिल रही होंगी। सबसे पहले तो आप सभी को तहे दिल से शुक्रिया जो आप मुझे इतना प्यार दे रहे हैं उसके लिए, आप जो केयर करते हैं उसके लिए, एवरी और ईच पर्सन जो भी केयर करता है उसके लिए thank you. आज हम देखने वाले हैं Kon H Jo Aapka इंतज़ार Kr Raha Ha, Kon है जो आपके लिए वेट कर रहा है, कौन है ऐसा जो आपके लिए आपका रास्ता देख रहा है कि कब आप उनकी ज़िंदगी में आएंगे। So you have two piles, okay. First pile is surrender card and wait a minute, उठाने दीजिए। पाइल नंबर टू है path card, okay. So you have two cards, आपको जो भी ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है आप उसे चूज़ कर लीजिए, ओके। सो या I hope कि आपने चूज़ कर लिया होगा। Let's start with the pile number one, okay. Okay, hmm, इसको साइड में रख देते हैं। ओके, हम्म, सो जिन्होंने भी सरेंडर कार्ड चूज़ किया है, मे बी आप यहाँ पे सिंगल हैं, और अगर आप सिंगल नहीं हैं तो आप किसी पर्सन के लिए दुआएं मांग रहे हैं कि वो पर्सन मेरी लाइफ में आ जाए, या फिर ये पर्सन आपको, जो पर्सन आपको अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं वो पर्सन आपको खुदा से, आपको गॉड से, आपको भगवान से मांग रहे हैं कि प्लीज़ उसे मेरी आ, मेरी झोली में डाल दे, मेरी किस्मत में उसको लिख दे, ऐसा मुझे नज़र आ रहा है। और या फिर ये आपकी एनर्जी है कि आपकी लाइफ में अगर कोई प्रॉब्लम चल रही है, अगर आपकी लाइफ में कोई पर्सन नहीं है, तो आप एंजल्स को, गॉड को सरेंडर कर चुके हैं कि अब आप ही चुने, जो होगा वो बेहतर होगा। हमें ये मालूम है कि आप हमारे लिए जो भी चुनेंगे वो अच्छा होगा। हम्म, आप इन्हें बहुत दिलकश लगते हैं भाई, बहुत ज़्यादा, इसीलिए तो खुदा से आपके लिए दुआएं मांगते हैं। अगर आपको लगता है आपके ऊपर कोई नेगेटिव एनर्जी है, then you need to surrender to God, because वो अपने आप संभाल लेंगे चीज़ों को, ओके।
यहाँ तो मौसम आज है ना, आज और कल बहुत अच्छा रहा। आज का तो पता नहीं, लेकिन हाँ कल अच्छा रहा। बारिश आई एंड सच में बहुत अच्छा टेम्परेचर था। <laughs> इतना ज़्यादा नहीं था कि सहन ना हो। कल अच्छा मौसम था। सो, या देख लेते हैं। हम्म आपके सामने है ना कोई चीज़ रिवील होगी, कोई ना कोई ऐसी बात आपके सामने आएगी जो आप जानना चाहते थे। प्लीज़ एंजल्स टेल मी, कौन है जो मेरे व्यूवर्स को पाइल नंबर वन को अपनी लाइफ में चाहता है, कौन है जो उनका वेट कर रहा है? एंड शून्य, king of pentacles, okay angels, hmm, king of pentacles, seven of swords, king of swords, <laughs> बताऊंगी मैं आपको, ace of cups, ten of wands and bottom of the deck nine of wands and wheel of fortune. Okay, hmm, maybe आपकी पास्ट लाइफ में कोई टॉक्सिक पर्सन था, मे बी पास्ट लाइफ में आपके कोई ऐसा पर्सन था जिसने आपके साथ वैसा सुलूक नहीं किया, वैसा व्यवहार नहीं किया, वैसा बिहेव नहीं किया जिसके आप हकदार थे। आपको वो प्यार, वो इज्जत, वो मोहब्बत नहीं दी जिसके आप सच में हकदार थे, और कहीं ना कहीं आपको परेशान किया, चीट किया आपको, या फिर आपको पेन दिया। एक टॉक्सिक रिलेशनशिप में रहे आप, कार्मिक रिलेशनशिप में आप पास्ट में रहे, या फिर आपको धोखा मिला अपनी पास्ट रिलेशनशिप जितनी भी आपकी रही हैं, ऐसा मुझे नज़र आ रहा है। आपको हमेशा एक ऐसा टॉक्सिक पर्सन मिला जिसने आपको हमेशा जो है चीट किया, या फिर आपको वो इज़्ज़त, वो प्यार, वो मोहब्बत नहीं दी जिसके आप लायक हैं, जिसके आप हकदार हैं, जो आप सामने वाले को देते हो वो रिटर्न नहीं मिल पाया।
सो, वो पर्सन वापस भी चाहते हैं आपको अपनी लाइफ में, बट मुझे यहाँ पे एक पर्सन और नज़र आ रहे हैं जो आपके ख्वाब देख रहे हैं, जो आपको अपनी लाइफ का हिस्सा बनाना चाहते हैं, जो आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, जो आपको अपनी लाइफ में लाना चाहते हैं, जो आपको चोरी चुपके देख रहे हैं, जो आपको स्टॉक कर रहे हैं, जो शाय मुझे नज़र आ रहे हैं। ये पर्सन बहुत शाय हो सकते हैं, आपसे इसमें बड़े हो सकते हैं, ठीक है। इनका फेस स्ट्रक्चर थोड़ा सा अलग होगा दूसरों से, या ऐसा मुझे नज़र आ रहा है कि या ये पर्सन है ना, ये पर्सन फाइनेंशियली बहुत अच्छे होंगे, और अगर अच्छे नहीं हैं फाइनेंशियली तो ये अपना फ्यूचर बहुत अच्छे से बिल्डअप करना जानते होंगे कि किस तरीके से मुझे फ़ायदा करना है अपना, ये जानते हैं। लेकिन यस, ये आपसे मुझे ऐसा लगता है मोहब्बत करते हैं और यस आपके ख्वाब देख रहे हैं। मुझे ऐसा नज़र आ रहा है अगर आप कोई खुद का बिजनेस करते हैं तो ये आपको बिजनेस के दौरान मिलेंगे, अगर ऐसा नहीं है तो मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आप इनके साथ काम करते हैं। कहीं ना कहीं जहाँ पे आपका माइंड ज़्यादा यूज़ होता है ये वहाँ पे हैं, जहाँ आप बहुत ज़्यादा वर्क करते हैं ये वहाँ पे हैं। It could be school, college और your work place, anything, जो जहाँ पे भी आप अपने माइंड का या फिर आप अपना अपना जो है काम करते हो, जहाँ पे जहाँ पे आप अपनी थॉट प्रोसेस का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, जहाँ पे आप अपना सजेशन किसी को देते हैं, ऐसी जगह से मुझे नज़र आ रहे हैं। It could be possible कि ये एक एस्ट्रोलॉजर हूँ, it could be possible जी, या फिर आप हों, आप हो सकते हैं कि आप स्पिरिचुअलिटी में हो और और इस पर्सन को आप पसंद हो। हाँ, तो ये एक तो मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि कोई पर्सन है जो एक नई शुरुआत चाहता है आपके साथ। It could be a person जो आपका एक्स हो सकता है, ठीक है, आपके पास्ट से हो सकता है। लेकिन एक मुझे यहाँ पे नज़र ये आ रहा है कि आपकी लाइफ में कोई एक ऐसा पर्सन भी एंटर करने वाला है जो आपकी जो ये एनर्जी है जो प्रॉब्लम से भरी हुई है, जिस जो आप किसी पे ट्रस्ट नहीं कर पाते, उस एनर्जी को ख़त्म करके व्हील ऑफ फॉर्चून में कन्वर्ट करने वाला है। एक नई शुरुआत के साथ आपकी किस्मत का ताला खोलने वाला है। ये पॉसिबल है कि ये लो में हो, ठीक है, आपके एजुकेशन से कहीं ना कहीं, आपकी बुक से कहीं ना कहीं इनका कोई वास्ता हो और ये बहुत वर्कहोलिक पर्सन हो।
ये बहुत ज़्यादा रोमांटिक पर्सन है, मैं आपको बता दूं, ठीक है। लेकिन जो पास्ट में था वो रूड था। अगर वो पास्ट से वापस आते हैं then it's all up to you कि आप किसे चूज़ करते हैं। लेकिन मुझे यहाँ पे क्या नज़र आ रहा है, ये जो पर्सन है ना, ये आपके लिए ख्वाब देखते हैं और ये आपको अपना जीवन साथी बनाना चाहते हैं, टाइम पास नहीं बनाना चाहते, ठीक है। एंड भगवान करे सच में आपको ये अपनी फीलिंग जाहिर करे ये पर्सन, और आपको इतना प्यारा पर्सन मिले जो सिर्फ आपके लिए जीता हो, जो सिर्फ आपके बारे में सोचता हो, जिसके दिमाग में, जहन में सिर्फ और सिर्फ आप चलते हो। या डेफिनेटली इनमें से एक पर्सन आपके लिए सही नहीं है। सो ये मुझे आपके पास्ट से नज़र आ रहा है, आपकी पास्ट लाइफ से नज़र मुझे आ रहा है। एंड आपने सरेंडर जो किया है, गॉड उसको ज़रूर रिवॉर्ड करेंगे। आपको कहीं ना कहीं प्रोटेक्ट किया जा रहा है आपके पास्ट लाइफ से, पास्ट में जो भी हुआ उन चीज़ों से, ठीक है। आपको वो रंगीन लग रहा है, हसीन लग रहा है वो चीज़ें कि हाँ पास्ट में सब अच्छा था, लेकिन जो गॉड कर रहे हैं वो बेहतर है। आपको उन पे ट्रस्ट करना चाहिए क्योंकि आपके लिए वो wheel of fortune, oh my god, hmm, शायद आपका पास्ट में रिलेशनशिप इसलिए टूटा कि वहाँ पे कोई थर्ड पर्सन था, उन्होंने आपको लटका के रखा था, ना इधर का छोड़ रहे थे ना उधर का। लेकिन ये पर्सन आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड रहेंगे, ठीक है। आपकी राह देख रहे हैं, आपका वेट कर रहे हैं, ठीक है, वही एनर्जी है। और आपकी लाइफ में व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी लाने वाले हैं, आपका वेट कर रहे हैं, आपको देख रहे हैं। ये पर्सन सच में आपको स्टॉक कर रहे हैं डियर, लेकिन बैड वे में नहीं कह रही मैं, बहुत ये कि हाँ मुझे आपके बारे में जानना है, कैसे हैं आप, ये सब। ओके, अभी इन्होंने ना आपके सामने रिवील नहीं की है फीलिंग्स, मैं आपको बता दूं। अभी ये यहाँ पे देख रहे हो आप, इन्होंने मुखौटा लगा रखा है, ठीक है, मास्क पहन रखा है। सो ये अभी आपके सामने रिवील नहीं किया है इन्होंने, आप नहीं जानते हैं ये पर्सन कौन है, लेकिन ये चोरी चुपके आपके ज़रूर देखते हैं, तकते हैं आपको। एंड डेफिनेटली आप बहुत जल्द इस पर्सन से ये अपनी फीलिंग जाहिर करेंगे और बहुत जल्द आप इस पर्सन से मिलेंगे। बहुत जल्द ये अपनी फीलिंग जाहिर करने वाले हैं जी। आप बहुत जल्द आपको वो पर्सन मिलने वाले हैं जो आपकी, आपकी, आपको अपनी लाइफ में लाना चाहते हैं, जो आप अपना रास्ता आपके साथ देख रहे हैं, जो अपने हर एक मुकाम पे आपके साथ चलना चाहते हैं, आपके साथ हर एक खुशी बांटना चाहते हैं। Let's see क्या नेम इनिशियल हो सकते हैं। ए से नाम मुझे नज़र आया, आदित्य, आदिति, अरुण, आभा, अश्विन, आफ्ताब, विनीत, सोमवीर, जी से नाम हो सकता है, रवि हो सकता है, दीपांशु हो सकता है, टीकू किसी का नाम हो सकता है। ऐसा हो सकता है किसी का नाम रमेश हो, वीर किसी का नाम हो, किसी का नाम सोम, ओम हो, मोहन हो सकता है, ठीक है, लता, रूही किसी का नाम हो सकता है जी से। और जी से नाम मुझे तो कुछ सूझ नहीं रहा है भाई। अनुष्का, पूजा किसी का नाम हो सकता है, आरती किसी का नाम हो सकता है, ब्राउन कलर हो सकता है मे बी इनका, एल से इनका नाम हो सकता है, जेल, जेल क्या बना भाई, जापान दूसरी कंट्री से हो सकते हैं, या कोई अजीबो गरीब नाम होगा इनका। एफ से नाम हो सकता है, रवि हो सकता है, ठीक है, उसके साथ साथ सूरज किसी का नाम हो सकता है, अफ्रीका, कोई सन के नाम से किसी का नाम हो सकता है, सन या मून, आ, मतलब जो पर्यायवाची होते हैं, ठीक है। M, yes, now let's see कि वो कहना क्या चाहते हैं आपको, क्या है उनके दिले जज्बात, देख लेते हैं क्या कहना है उनको आपको। यस, यहाँ पे रखेंगे आप ताकि आपको विजिबल हो। You are my eye shine, ओए होए, आप उनकी आईज की शाइन हो। I am addicted to your love and attention. मुझे यहाँ पे लगा कि यहाँ पे है ना लिखा है वॉइस लव की जगह, ठीक है, तो ऐसा हो सकता है या तो आप उनकी आवाज़ के एडिक्टेड हो चुके हैं या वो हो चुके हैं आपकी आवाज़ के। सॉरी, आप क्या, आपने तो शायद शायद उनसे आप अभी तक आपने उन्होंने आपको बताया नहीं है, तो शायद वो आपकी आवाज़ के कायल हैं, आपके प्यार के कायल हैं, आपके अटेंशन के कायल हैं और आपके साथ अटैच्ड है, कहीं ना कहीं आदत हो चुकी है। आ, पता नहीं एक सॉन्ग है, आदत हो गई कोई सॉन्ग है, पता नहीं मुझे याद नहीं आ रही है लिरिक्स, दिमाग में चल रही है लेकिन हाँ जुबां पे नहीं आ पा रही है, फिर से भूल जा रही हूँ। आदत हो गई, पता नहीं ऐसा कोई सॉन्ग है। You are not just my love, you are my family, will you marry me? ओए होए, आपसे पूछ रहे हैं भाई, क्या आप उनसे शादी करेंगे? आंसर दीजिएगा। ऐसे पर्सन से कौन नहीं शादी करेगा भाई। I know we will be together my love, believe on God, this connection written in our destiny. Hmm, wow, this could be the one. You already met the romantic partner you seek. Oh my God, ये आप मिल चुके हैं नहीं, लेकिन आपको रिवील नहीं किया है इन्होंने, और आप ऑलरेडी मिल चुके हैं और आप नहीं जानते हैं, अवेयर नहीं हैं इस बारे में। So yeah, that's all for you. Whenever I see a shooting star, my, my first wish is you. जब भी मैं कोई टूटता तारा देखता हूँ ना या देखती हूँ तो हमारी पहली विश आप होते हैं। So yeah, that's all for you. I hope you like the video, enjoy the video. अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, और अगर आप यहाँ न्यू हैं then subscribe my channel. Thank you for your love. If you want your personal reading then DM me. Okay, bye. Hello pile number two, तो जिन्होंने भी द पाथ कार्ड चूज किया है, let's start कि देख लेते हैं आपको कौन अपनी लाइफ में लाना चाहता है, कौन आपका रास्ता देख रहा है, कौन आपकी हाँ का इंतज़ार कर रहा है। ऐसा देख लेते हैं कि कौन है जिसका आप आधा हिस्सा है दिल का, क्योंकि मुझे यहाँ पे ना आधा मून दिखाई दे रहा है, आधे से थोड़ा सा ज़्यादा। तो कहीं ना कहीं आप किसी के दिल की धड़कन है, कोई ज़रूर है जो आपको अपनी ज़िंदगी मानता है, कोई ऐसा ज़रूर है जो आपके बगैर अधूरा है। सो हम वही देखने वाले हैं वो कौन है भाई जिसकी साँसें आपके नाम से चलती हैं। I think आप किसी चीज़ के लिए वरीड हैं, मे बी आप अपने ड्रीम्स को देख रहे हैं कि मैं कैसे वो अपना ड्रीम अचीव कर पाऊँगा या कर पाऊँगी जिसके लिए मैं सपने संजो रहा हूँ या देख रही हूँ, तो वो कैसे मैं उस सन तक, कैसे मैं उस पावर, उस एनर्जी, उस मुकाम तक पहुँच पाऊँगा या पा-, पाऊँगी जो मैं देख रहा हूँ। ये बहुत मुश्किल पड़ाव है, लेकिन कैसे पार कर पाऊँगा।
या कर पाऊँगी। तो मुझे क्या नज़र आ रहा है डियर यहाँ कि आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, उन सब ऑप्शंस को लेके साथ चले, उन होप जो आपकी उम्मीद है, आपके जो एंसेस्टर्स हैं, आपके जो एंजल्स हैं वो आपके साथ हैं, उनका उन, ये उन पे ट्रस्ट करके और इस रास्ते पे चलते जाइए, क्योंकि ये रास्ता आप ही के लिए बना है एंड डेफिनेटली आप एक दिन सक्सेसफुल ज़रूर होंगे। Okay, so now let's start. ये गाइडेंस थी आपके लिए। अब अगर वरीड हैं अपने करियर के लिए, अपनी लव लाइफ के लिए, then don't worry, अपनी सारी टेंशन गॉड को दे दीजिए, वो संभालेंगे। सो या देख लेते हैं कौन है जो पाइल नंबर टू को अपनी लाइफ में लाना चाहता है, या कौन है जो उनका रास्ता देख रहा है, कौन है जो आपकी हाँ का इंतज़ार कर रहा है। प्लीज़ एंजल्स टेल मी, कौन है वो जो पाइल नंबर टू की हाँ का इंतज़ार कर रहा है, कौन है जो उन्हें अपनी लाइफ में लाना चाहता है। आपकी आवाज़ इन्हें बहुत सुरीली लग, लगती है, शर्माते हैं ये, बहुत शाय हैं, छोटी छोटी बातों पे आपको झगड़ा करना या आपका गुस्से में बात करना ये बहुत पसंद है। और जब आप प्यारी सी स्माइल के साथ सॉरी बोलते हैं इन्हें तो ये पिघल जाते हैं। अगर आपने कोई गलती की है तो शायद ये आपको तभी बोल देते हैं कि कोई बात नहीं, आपने सॉरी बोल दी और तभी ये पिघल जाएंगे, चलो कोई बात नहीं, जो हुआ ठीक है, कोई नहीं। प्लीज़ एंजल्स प्लीज़ एंड शून्य। Okay, king of swords, pile number one भी आप देख सकते हैं, क्योंकि पाइल नंबर वन में, अ, किंग ऑफ स्वॉर्ड्स कार्ड था, फिर भी देख लेते हैं। हम्म, okay, page of pentacles, eight of cups, nine of cups, the tower card is here. Okay, मैं समझ गई एंजल्स आप क्या कहना चाह रहे हैं। हम्म, मेरी बात गौर से सुनिएगा आप।
क्या ऐसा है कि आप जिनसे प्यार करते थे उनकी फैमिली में इशू था, आपकी फैमिली में इशू था, आपकी लव लाइफ अच्छी नहीं रही? क्या ऐसा था? अगर ऐसा था तो मुझे क्या नज़र आ रहा है कि वो पर्सन आपके आने का इंतज़ार कर रहे हैं। वो पर्सन कहीं ना कहीं आपको अपनी लाइफ में वापस लाना चाहते हैं, कहीं ना कहीं वो पर्सन वापस आपके पास आना चाहते हैं जिनका आप वेट कर रहे हो, या फिर वो पर्सन आपका वेट कर रहे हैं। ये आपके पास्ट से हो सकता है जिसके साथ आपकी रिलेशनशिप अच्छी नहीं चली, अच्छा सब कुछ नहीं रहा, लेकिन एट द सेम टाइम मुझे ऐसे तीन पर्सन और दिख रहे हैं जो आपको अपनी लाइफ में चाहते हैं। एक आपके वर्क के प्लेस से मुझे नज़र आ रहा है, ठीक है, एक मुझे आपका फ्रेंड नज़र आ रहा है जो कहीं ना कहीं अगर उसका ऐसा बिहेव है किसी पर्सन का जो आपको किसी और के बारे में बातें करता सुन नहीं सकता या सुन नहीं सकती, तो मुझे ये वो पर्सन नज़र आ रहे हैं कि कहीं ना कहीं वो आपको अपनी लाइफ में चाहते हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं वो आपको रिंग पहनाना चाहते हैं, आप आपसे शादी करना चाहते हैं। मुझे रिंग एकदम से याद आई, अरे आज तो मैंने रिंग नहीं डाली। सो यार डेफिनेटली कोई ऐसा पर्सन है जो आपको, एक तो आपका पास्ट नज़र आ रहा है मुझे, जो आपकी लाइफ में वापस आना चाहता है, जो अभी तक वहाँ पे मूव ऑन नहीं कर पाया है, जिससे आपकी बातचीत टोटली बंद है, जिससे आप बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि इन फ्यूचर चांसेस हैं अगस्त के आसपास कि ये वापस आएँ, ये वापस चीज़ों को ठीक करने का ट्राई करें। कहीं ना कहीं आपको भी इस बात से थोड़ा सा दर्द है कि ये पर्सन चले गए थे। आप अपने चेहरे पे एक हल्की सी लेकिन बनावटी मुस्कान लिए फिरते हैं, या फिर वो हो सकते हैं ऐसे। मुझे यहाँ पे मल्टी, मल्टी जो है पर्सन नज़र आ रहे हैं जो आपसे आपकी लाइफ में चाहते हैं आपको। किंग ऑफ स्वॉर्ड्स यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है। एक पर्सन ऐसा है जो गुस्सा भी करते हैं, जो आप पे हक जमाता है, जो आपकी केयर करता है, एट द सेम टाइम आपके लिए वरिड है, एट द सेम टाइम आपको प्रोटेक्ट करता है। एक कोई ऐसा पर्सन है जो आपके वर्क के प्लेस से मुझे नज़र आ रहा है, जो जिसने आपको बहुत कंफ्यूज किया है, जो आपको कभी भी आपको रियल फीलिंग्स उन्होंने जाहिर नहीं की, ठीक है, कभी भी आपको अपनी रियली, जो रियलिटी है जो अपनी फीलिंग्स हैं, जो अपनी थॉट्स हैं, वो कभी जाहिर नहीं होने दिए आपके सामने। एक वो पर्सन आपको अपनी लाइफ में वापस चाहते हैं और एक ऐसा पर्सन है जो एकदम आपके एज के बराबर है या आपसे एज में छोटा है, वो आपको चाहता है कि हाँ आपको ऑफर करे, लेकिन अभी वो इतना मैच्योर पर्सन नहीं है, अभी वो इतना मैच्योर नहीं है। सो यहाँ पे मुझे ऐसा नज़र आ रहा है दो या तीन पर्सन तो आराम से ऐसे हैं जो आपको अपनी लाइफ में चाहते हैं। एक ऐसा पर्सन हो सकता है जिससे शायद आप एज अ फ्रेंड बात कर रहे हैं या फिर आप कभी एज अ फ्रेंड उनसे मिले हो। और एक पर्सन ऐसा है जो आपके वर्क के प्लेस से है जिसने आपको बहुत कंफ्यूज किया। एक पर्सन ऐसा है जो आपके पास्ट से है। अगर आप में से जो भी आपकी एनर्जी है आप उसे ही लीजिएगा, ठीक है, आप उसे ही लीजिए कि ये मेरी एनर्जी आ रही है तो ये मेरी है। सो ओके, आपसे जो रेजोनेट करे उसे लीजिए and leave the rest. Now let's see कि क्या एंजल्स की गाइडेंस है, उसके बाद हम उनका मैसेज देखेंगे एंड नेम इनिशियल देखेंगे। ओके, प्रोटेक्शन, या definitely you are protected dear, you are protected, don't worry about your protection कि मैं प्रोटेक्टेड हूँ या नहीं हूँ। आप प्रोटेक्टेड हैं डियर, आप प्रोटेक्टेड हैं, आपकी लव लाइफ प्रोटेक्टेड है, आपकी करियर लाइफ बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड है, आपकी फैमिली बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड है। अगर आप वरीड हैं अभी अपनी लाइफ में जो भी चल रहा है उसकी वजह से, then इस प्रॉब्लम को, इस जो भी आपको परेशान कर रही है इसे छोड़ दीजिए, क्योंकि आप बहुत बड़े मुकाम पे होंगे। इन फ्यूचर आप बहुत बड़े मुकाम पे होने वाले हैं। जो भी आपको लग रहा है कि ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा पेन दे रही है, उस पेन को अभी छोड़ दीजिए, क्योंकि आप प्रोटेक्टेड हैं और जो पाथ आपने चूज़ किया वो बेस्ट है। You just need to focus on yourself, आपकी लाइफ टोटली बदलेगी। यहाँ पे देखिए आप किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी में होंगे, अथॉरिटी होगी आपके पास, ठीक है। सो या अभी हम देख लेते हैं उनके नेम इनिशियल्स क्या होंगे। प्लीज एंजल्स मुझे बताएं। गुरूर है एक पर्सन को, एक पर्सन को गुरूर है खुद पे।
Egoistic हो सकते हैं। सो, जे से नाम हो सकता है जास्मिन, ओके, जिया, जिया, जास्मिन, वैसे जे से तो नहीं होता, Jiya I think, Z, okay, J से तो मेरा नाम भी बनता है वैसे, ज्योति है ना। टिया, I love Jasmine name. J T, okay, Tiya, Tina, Tarun, Tisha, Y, okay, white, maybe white colour इनको पसंद हो। एम से नाम हो सकता है तनीषा, ओ से नाम हो सकता है। देख लीजिए जो भी बन रहा है, ज्योति तो बन रहा है भाई। ब्राउन या ब्राउन कलर इनका फेवरेट हो सकता है। देख लीजिए आपको जो लगता है इनसे जो भी नाम बन सकता है, ए से भी उनका नाम हो सकता है जी हाँ। ओके, नाउ लेट्स सी कि उनके क्या मैसेज हैं आपके लिए। हम्म, टाइम की बात करूँ तो देखो मुझे अगस्त का ही महीना नज़र आ रहा है। आपको तो चूज़ करना पड़ेगा, बहुत सारी चॉइसेस आ रही हैं आपके सामने लव लाइफ में। बी रेडी। हाँ, पास्ट से भी आएंगे लोग, देखना आपको है कि आप क्या करेंगे। एक्सप्रेस योर लव, आपको जिससे भी मोहब्बत हो आपको सिर्फ बताना है, छुपाना नहीं है, ठीक है। I know we will be together my love, believe on God, this connection written in our destiny. So यहाँ पे कोई ऐसा पर्सन है इनमें से जो सच में ऑप्टिमिस्टिक है आपकी लव लाइफ को लेके, एंड उन्हें पता है कि हाँ आप ही से उनकी शादी होनी है और डेस्टिनी में आप लिखे हैं और आप ही से होगी। When your eyes meet mine, everything really stopped. I stay in your eyes, I was drowned. I wish I could capture that moment. जब भी आपकी आंखों से इनकी आंखें टकराती हैं तो सच में सब कुछ थम जाता है और इनको लगता है ये बह जाते हैं आपकी उन नशीली आंखों में और सोचते हैं कि काश मैं इस मोमेंट को कैप्चर कर पाऊँ। The love we share bring to, uh, bring healing and hope. जो भी हम लव शेयर करते हैं एक दूसरे को वो हमें हीलिंग और होप लेके आता है हमारे लिए। Some time someone is secretly yearning for you. कोई है जो आपको सीक्रेटली लाइक करता है, जैसा कि मैंने बताया।
Oh, you are my eye shine. Oh my God, आप उनके आईज की शाइन हो भाई। So yeah, sometime I get to know your feeling telepathically. I get to know the song you are singing for me. It is a spiritual connection or relationship. So yeah, आप टेलीपैथिक वे में शायद वो आपसे कनेक्टेड हैं। So yeah, that's all for you. I hope you like the video, enjoy the video. अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आप न्यू हैं चैनल पे। If you want your personal reading तो आप मुझे डीएम कर सकते हैं। Bye, love you.